भारत के श्रीलंका दौरे का आगाज होने वाला है और दोनों टीम के बीच 3 मैचों की टी twenty सीरीज का पहला मुकाबला खेला जाएगा। इस सीरीज में दोनों ही टीम में काफी बदलाव है और कप्तानी के मोर्चे भी श्रीलंका के लिए चरिथ असलंका और भारत के लिए सूर्यकुमार यादव नई शुरुआत करने जा रहे हैं।
असलंका को वानिन्दु हसरंगा के कप्तानी छोड़ने के बाद जिम्मेदारी मिली है, जबकि सूर्यकुमार को रोहित शर्मा के टी twenty इंटरनेशनल से संन्यास के बाद टीम इंडिया का नया टी twenty कप्तान बनाया गया है।
ऐसे में ये दोनों ही कप्तान अपनी अपनी टीम को जीत दिलाने का प्रयास करेंगे। टी twenty सीरीज के बाद श्रीलंका और भारत के बीच 2 अगस्त से कोलंबो में वनडे मुकाबलों का भी आयोजन होना है। वनडे सीरीज में भारत के लिए कई प्रमुख खिलाड़ी एक्शन में नजर आएंगे, जिसमें कप्तान रोहित शर्मा और विराट कोहली भी शामिल हैं। इन दोनों के अलावा श्रेयस अय्यर और केएल राहुल की भी वापसी होने जा रही है।
ऐसे में धमाकेदार रोमांच देखने को मिलेगा। अभी तक भारतीय फैंस जियो सिनेमा या फिर स्टार स्पोर्ट्स पर मैचों का लुत्फ लेते आए थे, लेकिन श्रीलंका और भारत के बीच मुकाबलों का लाइव टेलीकास्ट टीवी पर सोनी स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देखने को मिलेगा।
हालांकि जिन लोगों को मोबाइल या अपने कंप्यूटर पर इसका लुत्फ लेना है, उनके लिए सोनी लाइव ऐप और वेबसाइट का विकल्प है, लेकिन इसके लिए सब्सक्रिप्शन भी आपको लेना पड़ेगा। ऐसे में जिन फैंस को फ्री में देखना है, उनके लिए हम खास ट्रिक लेकर आए हैं, जो आपको बिना एक भी पैसा खर्चे फ्री में श्रीलंका और भारत के बीच मैचों का मजा उठाने में मदद करेगी। बता दें कि जिन भारतीय फैंस को श्रीलंका और भारत के बीच मुकाबलों का फ्री में लुत्फ उठाना है, उन्हें बस अपने लिए एक जियो सिम की व्यवस्था करनी होगी। इसके बाद आपको अपने मोबाइल में जियो टीवी ऐप डाउनलोड करना होगा और फिर अपने जियो नंबर से रजिस्ट्रेशन करना होगा। इस प्रक्रिया के संपन्न होते ही आपके सामने चैनल्स की लिस्ट आ जाएगी और उसमें आप चैनल पर मैच आ रहा हो, उसे चुनकर फ्री में दोनों टीम के बीच रोमांच का मजा ले सकते हैं।